दोस्तों, Yadnya Investment Academy में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम ULIPs क्या होते हैं ये देखेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको एक बात से अवगत कराना चाहते हैं। हमें आपके कमेंट्स के द्वारा बाकी सारे चैनल से बहुत सारे प्रश्न SIP और Mutual Funds पर पूछे जाते हैं। ऐसे ही 108 प्रश्नों का संचय कर Yadnya Investment Academy ने एक बुक लिखी है जो आप अमेज़न पर खरीद सकते हैं और उसी का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। Unit linked insurance plans या ULIPs insurance प्रोडक्ट्स होते हैं जिसमें आपको life insurance के साथ investment ऑप्शन भी मिलता है। Investment ऑप्शन द्वारा आप डेट, इक्विटी या हाइब्रिड फंड्स में निवेश कर सकते हैं। अगर संक्षेप में कहें तो ULIPs insurance plus investment products होते हैं। ULIPs में दो प्रकार के कालावधि होते हैं, एक प्रीमियम टर्म और एक पॉलिसी टर्म। प्रीमियम टर्म यानी कितने दिनों के लिए आप अपना प्रीमियम भरते रहेंगे और एक पॉलिसी टर्म यानी कितने दिनों के लिए आपकी ये पॉलिसी वैलिड रहेगी। प्रीमियम टर्म सिंगल पे हो सकता है, फिक्स ड्यूरेशन यानी कि पाँच, सात या दस सालों का हो सकता है, या रेगुलर पे यानी पॉलिसी टर्म में आप रेगुलर इंटरवल पर अपना प्रीमियम भरते रहेंगे। और प्रीमियम टर्म के आधार पर पॉलिसी टर्म पाँच से लेकर तीस सालों तक का हो सकता है। अब ULIPs में प्रीमियम पेमेंट मोड या फ्रीक्वेंसी किस तरीके की होती है? सिंगल यानी सिंगल पे पॉलिसी में आप एकमुश्त पैसे भर सकते हैं और फिक्स ड्यूरेशन और रेगुलर पे में आप ईयरली यानी सालाना, हाफ ईयरली यानी साल में दो बार, क्वार्टरली यानी त्रैमासिक या मासिक यानी मंथली भी भर सकते हैं। मगर याद रहे, जैसे जैसे आपकी ये फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी उतना आपका साल का प्रीमियम अमाउंट बढ़ेगा, क्योंकि insurance कंपनी आपको ज़्यादा इंस्टॉलमेंट्स में प्रीमियम भरने की सुविधा दे रहा है। ULIPs के संदर्भ में सम अश्योर्ड एक टर्म है जो आपने ज़रूर सुना होगा। सम अश्योर्ड एक अग्रीमेंट होता है insurance कंपनी और आपके बीच, जिसमें यदि दुर्भाग्यवश घटना घट जाती है जिसके लिए आपने ये insurance लिया हो, तो आपको सम अश्योर्ड जितना अमाउंट ज़रूर मिलेगा। सिंगल पे पॉलिसीज़ में मिनिमम 125% जो आपका सालाना प्रीमियम है उतना सम अश्योर्ड होता है और मैक्सिमम आपके उम्र पर निर्भर करता है। आपके पॉलिसी डॉक्यूमेंट में जनरली एक मैक्सिमम एज स्पेसिफाइड होती है, जैसे कि उनतालीस या पैंतालीस, जिसके अंदर यदि दुर्भाग्यवश घटना घट जाती है तो 10 गुना जो आपका सालाना प्रीमियम है उतना सम अश्योर्ड मेंशन्ड होता है। और यदि इस मैक्सिमम एज के आगे दुर्भाग्यवश घटना घट जाती है तो 125% जो आपका सालाना प्रीमियम था उतना सम अश्योर्ड मेंशन्ड होता है। फिक्स्ड और रेगुलर पे ऑप्शंस में जो आपका सालाना प्रीमियम है उसके गुणकों में सम अश्योर्ड मेंशन्ड होता है।
तो ULIPs में डेथ बेनिफिट कितना होता है? यदि आपने कोई विड्रॉवल्स किए होंगे तो सम अश्योर्ड माइनस विड्रॉवल्स या मिनिमम डेथ बेनिफिट जो आपके पॉलिसी में डिफाइंड होगा, ये जनरली एक परसेंटेज होता है टोटल प्रीमियम पेड का। ये 101 परसेंट, एक सौ पाँच परसेंट इत्यादि हो सकता है, या फिर फंड वैल्यू। सो इन तीनों में से जो सबसे ज़्यादा अमाउंट होगा वो डेथ बेनिफिट के स्वरूप में पे किया जाएगा। अगला टर्म है मैच्योरिटी बेनिफिट। यदि आप पॉलिसी टर्म सर्वाइव कर जाते हैं तो मैच्योरिटी पर आपको फंड वैल्यू मिलती है, जो आप एक मुश्त स्वरूप में निकाल सकते हैं या फिर स्ट्रक्चर्ड स्वरूप में भी निकाल सकते हैं, यानी थोड़ा-थोड़ा कर एक से पाँच सालों तक या दो से पाँच सालों तक, जैसे आपके पॉलिसी डॉक्यूमेंट में मेंशन्ड हो वैसे निकाल सकते हैं। ULIPs पाँच सालों के लॉक इन के साथ आते हैं। यदि पहले साल ही आप अपना ULIP सरेंडर कर देते हैं तो आपके एनुअल प्रीमियम या फिर फंड वैल्यू का छः परसेंट या फिर छः हज़ार रुपये, इनमें से जो भी सबसे कम होगा उतना सरेंडर चार्ज लगाया जाता है। सरेंडर चार्जेस दूसरे साल से कम होते जाते हैं, जहां पर चौथे साल में ये एनुअल प्रीमियम या फिर फंड वैल्यू का टू परसेंट या फिर दो हज़ार रुपये, इनमें से जो भी कम होगा उतना सरेंडर चार्ज लगाया जाता है। पाँचवें साल से कोई भी सरेंडर चार्जेस नहीं है। लॉक इन पीरियड में सरेंडर करने पर भी आप अपने पैसे नहीं निकाल सकते। जो भी आपका फंड वैल्यू होगा सरेंडर करने पर माइनस सरेंडर चार्जेस, इतना अमाउंट आपका डिसकंटिन्यूड पॉलिसी फंड में मूव किया जाता है, जहां पर ये चार परसेंट का इंटरेस्ट कमाता है सालाना बेसिस पर। और लॉक इन पीरियड के कंप्लीट हो जाने के बाद आप यहाँ से अपने पैसे निकाल सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हमने देखा ULIPs किस प्रकार के प्रोडक्ट्स होते हैं और ULIPs के policy term, premium term, premium payment mode, sum assured maturity benefit, death benefit और सरेंडर चार्जेस के बारे में बात की। पार्ट टू वीडियो में हम ULIPs के बैलेंसिंग ऑप्शन के बारे में बात करेंगे, चार्जेस और investment ऑफ क्लैरिटी के बारे में बात करेंगे और टैक्सेशन और रिटर्न्स भी देखेंगे। आशा करते हैं ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा हो। इसे देखने का शुक्रिया। ऐसे ही कुछ और टॉपिक्स के बारे में जानने के लिए हमारा चैनल देखते रहें। यदि आपके कोई सवाल हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में हमें पूछ सकते हैं और यदि आपको हमारा चैनल अच्छा लगता हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक हैप्पी इन्वेस्टिंग।